नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक जॉब की अपडेट बताने आया हूं जिसमें आपको साउथ ईस्टर्न रेलवे के अंदर वैकेंसी यहां पे आई हुई है एडवोकेट्स के लिए। अब याद रखिएगा, यहां पे एडवोकेट्स में वर्ड यूज कर रहा हूं, कोई भी लॉयर वर्ड यूज नहीं कर रहा, कोई भी लॉ ग्रेजुएट वर्ड यूज नहीं कर रहा। इसका मतलब ये है कि आप ऑलरेडी लॉ ग्रेजुएट हो गए होंगे और आपने अपना एज एन एडवोकेट एनरोलमेंट करा लिया होना चाहिए और आपने ए आई बी का एग्जाम भी क्लियर कर लेना चाहिए। तो आप जब भी अपना ये पर्टिकुलर वैकेंसी जो मैं आपको बता रहा हूं इसका एप्लीकेशन फॉर्म आप जब भी भर सकते हैं, याद रखिएगा। तो इसकी जो डेट ऑफ एप्लीकेशन है ये क्लोज हो जाएंगी आपकी दस फरवरी दो हज़ार तेईस, यानी कि दस फरवरी तक का ही आपके पास टाइम है। पूरी की पूरी नोटिफिकेशन आपको रीड करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरने का, आप एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे ये आपको नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद ही पता लगेगा। दूसरी बात मैं आपको क्लैरिफाई कर रहा हूं कि यहां पे आपको एक्सपीरियंस मांगा गया है। आप अगर फ्रेश अपना एडवोकेट हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, याद रखिएगा आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए अपना पर्टिकुलर पोस्ट को भरने के लिए। अब इसके अंदर क्या है कि यहाँ पे जो है ना एंगेजमेंट, मतलब कि एडवोकेट्स को हायर कर रहे हैं फॉर the railway advocates का आपको टैग दिया जाएगा, जिसमें आपको साउथ ईस्टर्न रेलवे के तौर पे इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पे आपको काम करने का मौका मिलेगा। अब इसके अंदर ना अलग अलग कैटेगरीज के लिए यहाँ पे एडवोकेट्स को चुना जा रहा है। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के लिए अलग एडवोकेट्स को चुना जाएगा, रेलवे क्लेम ट्राइब्यूनल्स के लिए अलग एडवोकेट्स के लिए चुना जाएगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स को के लिए अलग advocates and sub subordinate courts and other जो हमारी स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं उनके लिए साउथ ईस्टर्न रेलवे के जो केसेस डील करेंगे उनके लिए अलग एडवोकेट्स चूज करे जाएंगे। और इनका अलग अलग अपना पर्टिकुलर एक्सपीरियंस भी है, अलग अलग यहाँ पे कैटेगरी भी है, अलग अलग थोड़ा थोड़ा पे स्केल भी है, याद रखिएगा। अब इसके अंदर बात बता रखी है कि आपको एप्लीकेशन अपना भरने से पहले कि आपको क्या क्या स्टेजेस यहाँ पे क्लियर करनी पड़ेगी। देखिए, आपको अपनी एप्लीकेशन फॉर्म जब भर रहे होंगे, जब आपको फॉर्म मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, तो आपका एनेक्सचर नंबर वन के अंदर जो है पूरा का पूरा एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे मेंशन करा हुआ है। आप उसका एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट निकालिएगा, फिल आउट करिएगा, जो रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे गए हैं, आपके एक्सपीरियंस का, आपका एल एल बी डिग्री का, आपका बार काउंसिल एनरोलमेंट का, ठीक है, और आपने कोई केसेस जो डील कर रखे हैं एज एन एक्सपीरियंस आप शो कर रहे हो तो वो एक्सपीरियंस का जो जजमेंट है वो भी आपको अटैच करना पड़ेगा कि ये पर्टिकुलर केसेस के लिए आपने डील करा है, और पर्टिकुलर कोई रेलवे का केस भी आपने डील करा है उसकी भी कॉपी आपको अटैच करनी पड़ेगी अपने एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम, याद रखिएगा। अब इसके अंदर आगे की बात करते हैं तो उसके बाद जब आप अपना application form South Indian Eastern Railway को अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेजोगे तो उसके बाद वो एप्लीकेशन आपके पढ़ेंगे, आपके जो रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स है वो चेक करेंगे, उसके बाद जो है वो आपका नाम शॉर्टलिस्ट करेंगे। शॉर्टलिस्ट करने के बाद केवल और केवल आपका इंटरव्यू होगा, कोई भी तरह का आपका जो है एग्जाम नहीं होगा, याद रखिएगा। और यहाँ पे आपको जो एप्लीकेशन अपना भेजनी है वो आप ईमेल के जरिए भी भेज सकते हैं, ऑफलाइन के जरिए भी भेज सकते हैं, दोनों तरह से भी आप भेज सकते हैं। तो ईमेल मैंने आपको बता रहा, स्क्रीन के ऊपर भी शो कर दूंगा, law officers E R G R C forty at the rate Gmail dot com. और यहाँ पे जो है आप जिनका कोलकाता के अंदर हमारा रजिस्टर्ड यहाँ पे साउथ ईस्टर्न रेलवे का अपना पूरा कैंप है, यहाँ पे आप अपना direct by post, by courier, by hand भी अपना एनवेलप के तौर पे यहाँ पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेज सकते हैं। याद रखिएगा, और शर्त एक है दस फरवरी दो हज़ार तेईस से पहले पहले या उस दिन तक आपका जो है पर्टिकुलर फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। अब इसके अंदर एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे बता रखा है। एप्लीकेशन जब आप फॉर्म फिलअप कर देंगे तो उसके अंदर ना डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड कर रखे कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने बताने हैं। साथ ही में जो मैंने आपको सी ए टी बताया था, CAT, R C T, district court, subordinate courts या अदर स्टैट्यूटरी बॉडीज के अंदर जब मैंने आपको बताया था अलग अलग एडवोकेट्स को चुना जाएगा तो उनका अपना अलग अलग एक्सपीरियंस भी है। वो आप नोटिफिकेशन चेक करेंगे, वहां पर एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा कि कितने टाइम का एक्सपीरियंस मांगा गया है। बट यहाँ पे आपको एक अपना जब एप्लीकेशन फॉर्म है ना उसमें भी भरना पड़ेगा कि भाई कितने केसेस आपने पर्टिकुलर कैट के, आर सी टी के, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, सबऑर्डिनेट कोर्ट में डील कर रहे हो, कितने जीते हैं, ठीक है, और उनकी आप पर्टिकुलर केसेस की मतलब जजमेंट की कॉपी भी प्रोवाइड करा दीजिएगा वगैरह वगैरह। और यहाँ पे मांगा गया है आपसे पांच डॉक्यूमेंट तो रेलेवेंटली मांगे है। पहला आपका लॉ की डिग्री, दूसरा आपके पास एनरोलमेंट सर्टिफिकेट जो बार काउंसिल ने इशू करा है वो, तीसरा जजमेंट की कॉपी जो भी केसेस आपने डील करे हैं, चौथा इनकम टैक्स रिटर्न की कॉपी आपसे मांगी है तीन सालों तक की, पांचवा आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, जो आप एक्सपीरियंस बता रहे हो भैया मेरे पास एक्सपीरियंस है तो वो सर्टिफिकेट भी तो आप कहीं ना कहीं से इशू करवाओगे, ठीक है, बार काउंसिल से भी आपको इशू करवाना पड़ेगा, अटैच करवाना पड़ेगा। अब इसके अंदर क्वालिफिकेशन की बात करें तो वही लॉ की डिग्री अगर और एनरोलमेंट सर्टिफिकेट और एल एल एम है तो बढ़िया है। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन मांगे, मैं आपको बार बार एक ही बात बोलता हूँ, डिजायरेबल का मतलब होता है कि अगर है तो अच्छा है, नहीं है तो भी तुम फॉर्म भर सकते हो, तो डिजायरेबल का मतलब ये होता है। अब इसके अंदर जो है यहाँ पे आपको सारे कंप्लायंस करने के बाद अगर आप एलिजिबल अपने आप को मानते हो तो आप फॉर्म भर सकते हो। पर्टिकुलर ये रेलवे की पोस्ट है और इसके अंदर टेन्योर पीरियड इसके अंदर क्लियर तौर पे बता रखा है कि भाई टेन्योर पीरियड यहाँ पे मैक्सिमम तीन साल का रहेगा, जो कि आपका एक्सटेंडेबल होगा फर्दर दो सालों के लिए, एक एक साल का मतलब ईयरली बेसिस पे आपको दो साल तक और एक्सटेंड कर दिया जाएगा। मोटी मोटी बात है पांच सालों तक के लिए आपको यहाँ पे चुना जा सकता है साउथ ईस्टर्न रेलवे के ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। और यहाँ पे मेजर बात बता रखी है कि भाई जो सैलरी पैकेज होगा इसका सैलरी पैकेज भी बहुत ज्यादा अच्छा है, जिसके अंदर आपको फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज के अप्रॉक्स यहाँ पे आपको पेमेंट मिलेगी। तो फिर तो ये सारी डिटेल्स थी। बाकी आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन जो है मेरी पर्टिकुलर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं आपको नोटिफिकेशन का लिंक दे दूंगा, अगर आप लोग एलिजिबल हो, अपने आप को मानते हो, या फिर एक नॉलेज के पर्सपेक्टिव से भी आपने ये वीडियो देखी है तो आपके लिए बेनिफिशियल अगर लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा। ऐसी डेली अपडेट्स जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।